नमस्कार फ्रेंड, कैसे हैं आप? आशा है आप सब लोग अच्छे होंगे। इस वीडियो की शुरुआत में कुछ अच्छी बातें बताता हूँ कि अभी राजस्थान गवर्नमेंट ने अपने अधिकारियों को निर्देशित किया है कि बैंकर्स का वैक्सीनेशन प्रायोरिटी बेसिस पे किया जाए। इसके साथ साथ ही केरला गवर्नमेंट ने और उड़ीसा गवर्नमेंट ने भी इस बात के लिए अपने संबंधित अधिकारियों को निर्देशित किया है कि बैंकर्स का वैक्सीनेशन प्रायोरिटी बेसिस पे हो। इसके अलावा केरला गवर्नमेंट ने अपने स्टेट में बैंकर्स बैंक की ओपनिंग अल्टरनेट डेज पे, यानी कि हफ्ते में केवल तीन दिन कर दिया है, जब तक का ये कोविड का प्रॉब्लम चल रहा है, वो मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे। हम आशा करते हैं कि और भी राज्य सरकारें इस तरह से बैंकर्स को प्राइवेट प्रायोरिटी पर वैक्सीनेशन कराएंगी तथा उनके टाइमिंग्स में अल्टरनेट डेज की वर्किंग, बैंकिंग वर्किंग करेंगी, जिससे कि बैंकर्स अपनी सेवाएं, अपना स्वास्थ्य बचाकर अपनी सेवाएं लोगों तक पहुंचाते रहें। फ्रेंड्स, इसके अलावा बात करते हैं बैड बैंक की। आईबीए के चेयर कार्यकारी निदेशक सुनील मेहता जी ने कहा है कि जो बैड बैंक की स्थापना होनी है उसकी ऑपरेशन जून मई से शुरू हो जाएगा। जून माह से ऑपरेशनल एक्टिविटी बैड बैंक के शुरू हो जाएगी। जैसा कि आपको याद होगा कि वित्त मंत्री ने अपने बजट स्पीच में बैड बैंक की स्थापना NARC, national asset रिकंस्ट्रक्शन company, अथवा आप यह कह सकते हैं कि असेट रिकंस्ट्रक्शन, रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के बेस पे बनाने के लिए कहा था। और ये बैड बैंक की स्थापना प्राइवेट बैंक और पब्लिक सेक्टर बैंक दोनों के सहयोग से बनाया जाएगा। बैड बैंक NPA रिकवरी के में कितना सहायक होगा ये तो आने वाला बताए, समय बताएगा, क्योंकि आपने डीआरटी के देख लिया है, आपने एनसीएलटी का हाल देख लिया है, लेकिन अब आने वाले समय में बैड बैंक किस तरह से आपके NPA की रिकवरी करती है ये देखने वाली है। हाँ, ये अलग बात है कि बैंकों का जो डिफ़ॉल्ट लोन हो वो यानी NPA loan bad bank में ट्रांसफ़र हो जाएगा, बैड बैंक इसको डिस्काउंटिंग बेसिस पे लेगा और बाद में रिकवरी अपने हिसाब से करेगा। लेकिन रिकवरी करने वाले भी वही लोग हैं और पैसा चुकाने वाले भी वही लोग इंडियंस हैं। तो लेकिन कितना सक्सेसफुल होता है ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन जैसा कि आईबीए ने कहा है ये ऑपरेशनल हो जाएगा जून माह से। इसके अलावा बैंकिंग इतिहास में एक अनहोनी बात हुई कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में 2118 ब्रांचें पब्लिक सेक्टर बैंक की बंद हुई। In financial year 2021, 2118 branches of 10 public sector banks merged, closed, first time in history of banking sector. और इसमें मैक्सिमम केवल दो बैंकों ने, बैंक ऑफ इंडिया और यूको बैंक ने अपनी कोई ब्रांचें न मर्ज किया है न क्लोज किया है। सबसे ज़्यादा बैंक ऑफ बड़ौदा बारह सौ तिरासी ब्रांचें, एसबीआई तीन सौ बत्तीस ब्रांचें, पीएनबी 169 ब्रांचें, यूबीआई 124 ब्रांचें, कैनरा बैंक 107 ब्रांचें, आईओबी 53 ब्रांचें और central bank of India 43 ब्रांचें, इंडियन बैंक 5 ब्रांचें, bank of Maharashtra and Punjab and Sind एक एक बैंक को ब्रांचों को बंद किया है। ये इतिहास में पहली बार हुआ है। क्यों? इससे वैसे भी आप जानते हैं कि बैंक मर्जर से सरकार को क्या फ़ायदा, ये तो किसी को नहीं पता, लेकिन ना पब्लिक को फ़ायदा हुआ है ना कस्टमर को फ़ायदा हुआ है। और आने वाले समय में अगर हम बैंक प्राइवेटाइजेशन की बात करते हैं तो उसके बाद भी कुछ भी सरकार को फ़ायदा होगा या नहीं होगा, लेकिन बैंक सरकार इस बात पे एडामेंट है। और आपको एक और बात बताएं कि आरबीआई ने not interested to pull off the three major banks which are in the PCA framework. तीन बैंकें जो हमारे PCA फ्रेमवर्क में हैं, Indian Overseas Bank, Central Bank of India और यूको बैंक। लेकिन आरबीआई इसको PCA से बाहर करने के लिए इंक्लाइन नहीं है। जैसा कि आपको याद होगा कि पहले स्टेटमेंट आया था कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से स्टेटमेंट आया था, देवाशीष पंडा जो हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, कि इन तीनों बैंक को मार्च के बाद PCA फ्रेम आउट से बाहर किया, बाहर किया जाएगा। लेकिन अभी the RBI reason of that capital infusion through bonds cannot be taken at face value and therefore these banks may still be short of regulatory capital, they said. In such situation, they will continue under the PCA framework. यानी कि जो भी गवर्नमेंट ने फंड इन्फ्यूज किया है, आपको याद होगा कि Central Bank of India, Indian Overseas Bank, UCO Bank और दो अन्य bank PSB and Bank of India में गवर्नमेंट ने जो 20,000 करोड़ का इन्फ्यूजन किया था, सबसे ज़्यादा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया को 4,800 का इन्फ्यूजन हुआ था, यूको बैंक में 2,600 का और यूको और आईओबी में 4,100 करोड़ का इन्फ्यूजन हुआ था। लेकिन ये बॉन्ड के बेसिस पे हुआ था। आरबीआई कहता है कि फेस बॉन्ड से जो भी फंड इन्फ्यूज किए गए हैं उनका फेस वैल्यू नहीं होता है, जिसकी वजह से इनके रेगुलेटरी नॉर्म्स यानी कैपिटल एडिक्वेसी का नॉर्म्स पूरा नहीं हो रहा है। और इस बारे में दोनों मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के और आरबीआई के ऑफिशियल्स में डिफरेंसेज हैं। Two officials aware of the developments confirmed that the finance ministry and the RBI have differences on capital issuance through non-interest bearing bonds and their computation reward to our capital adequacy norms. Even RBI ने ये कहा है कि ये बैंक, ये लेंडर्स अपने कैपिटल एडिक्वेसी नॉर्म को फिर से रिकैलकुलेट करें और ये बताएं कि ये रेगुलेटरी नॉर्म्स को पूरा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। यानी कि अगर ये तीन बैंक आपको PCA से बाहर नहीं आते हैं तो नेचुरली ये तीन बैंक प्राइवेटाइजेशन के लिए योग्य नहीं माने जाएंगे, क्योंकि कोई भी प्राइवेट प्लेयर या परचेजर या बायर इस तरह के बैंक को कैसे पिक करेगा जो अभी PCA के फ्रेमवर्क में है। और उसके बाद वो दो बैंक जो एलिजिबल बच रहे हैं वो bank of Maharashtra and Punjab and Sind bank, most likely to be privatised bank. लेकिन ये तीनों बैंक जो अभी PCA में हैं और अभी भविष्य में इसको PCA में आने के में भी डिफरेंसेस आरबीआई और मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स में हैं, इसलिए संभवतः ये PCA से बाहर नहीं आएंगे। और PCA से बाहर नहीं आते हैं तो they will not be eligible for the privatisation. So friend, this is the all about banking updates. आप अपना ख्याल रखिए। Thank you friends, thank you.